नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेपीएससी अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज से राज्यपाल नाराज। राज्यपाल रमेश बैस ने जेपीएससी की सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में गड़बड़ी के लग रहे आरोप तथा इसे लेकर आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज के मामले में संज्ञान लिया है। उन्होंने प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में गड़बड़ी के लग रहे आरोपों के मामले में आयोग के अध्यक्ष अमिताभ चौधरी को बुधवार को राजभवन बुलाकर पूरी जानकारी ली। उन्होंने अध्यक्ष से पूछा कि अभ्यर्थी किस आधार पर परीक्षा के परिणाम का विरोध कर रहे हैं। राज्यपाल ने जेपीएससी के अध्यक्ष के साथ साथ रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को भी असफल अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज के मामले में राजभवन बुलाया। राज्यपाल ने उनसे पूछा कि किस हालात में मंगलवार को शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों पर पुलिस द्वारा लाठियां भांजी गई। राज्यपाल से मिलकर राजभवन से लौट रहे अमिताभ चौधरी ने मीडिया से बात करने से इनकार भी कर दिया। शनिवार से तीन दिनों तक बारिश। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी के मौसम में शनिवार 27 नवंबर से बड़ा बदलाव आने की संभावना है। इसके कारण शनिवार के बाद दो से तीन दिनों तक बारिश होने की भी संभावना है। बता दें, इस दौरान शहर का न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुँच जाने की भी संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव के क्षेत्र बना हुआ है। इससे 48 घंटे में चक्रवात का रूप लेने की संभावना है। छठी से दसवीं तक के विद्यार्थियों की आँखों की होगी जांच। सरकारी स्कूलों में छठी से दसवीं तक के विद्यार्थियों की आँखों की जांच की जाएगी और जरूरतमंद विद्यार्थियों को चश्मा उपलब्ध कराया जाएगा। यह कार्यक्रम विद्यार्थियों के लिए पूरी तरह निःशुल्क होगा। बता दें, इसके लिए राज्य सरकार ने राष्ट्रीय अंधापन नियंत्रण कार्यक्रम और राष्ट्रीय बाल सुरक्षा कार्यक्रम को प्रभावी बनाने का फैसला लिया है। राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने इन योजना को प्रभावी बनाने के लिए सभी जिलों के उपायुक्तों को पत्र भी लिखा है। राजधानी रांची के सभी प्रखंडों में शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों को भी तैयारी शुरू करने का निर्देश दिया गया है। इसके तहत 6 दिसंबर से विद्यालय स्तर से नेत्र जांच कार्यक्रम की शुरुआत होगी। छात्रों के आँख जांच के लिए शिक्षकों को मिलेगी ट्रेनिंग। नेत्र जांच कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए राज्य के सभी प्राथमिक और मध्य विद्यालय के एक एक शिक्षक को प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रशिक्षित शिक्षकों की जिम्मेदारी होगी कि स्कूल के एक एक बच्चे के आँख की जांच कराए। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पर इसकी व्यवस्था की जाएगी। बता दें, शिक्षकों का प्रशिक्षण कार्यक्रम एक दिसंबर से शुरू होकर चार दिसंबर तक चलेगा। इससे पहले मुख्य प्रशिक्षकों को 25 नवंबर को प्रशिक्षण दिया जाएगा।
प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति के मामले में हुई सुनवाई। हाई कोर्ट में बुधवार को जस्टिस दीपक रोशन की अदालत में प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि अगर प्रार्थी का अंक सामान्य कैटेगरी के अंतिम चयनित अभ्यर्थी से ज़्यादा है तो इनकी प्राथमिकी शिक्षक के पद नियुक्ति की जाए। अदालत ने अपने आदेश में इस संबंध पारित डीईओ का आदेश गलत है। उनका यह कहना है कि प्रार्थी ने टेट की परीक्षा बीसी टू कैटेगरी में पास किया है, ऐसे में उन्हें सामान्य कैटेगरी में नियुक्ति नहीं मिल सकती। स्कूल खोलने के फैसले पर सरकार पुनर्विचार करे। अभिभावक संघ झारखंड ने राज्य सरकार व प्रशासन से आग्रह किया है कि पहली से पाँचवीं तक के लिए ऑफलाइन कक्षाएँ शुरू करने के फैसले पर पुनर्विचार करना चाहिए। फिलहाल इस फैसले को स्थगित किया जाना चाहिए। संघ के अध्यक्ष कैलाश यादव ने कहा कि कई राज्यों के स्कूलों में कोरोना बढ़ने का लगातार अपडेट मिल रहा है, जो काफ़ी चिंताजनक है। वर्तमान परिस्थिति में बच्चे के लिए शारीरिक कक्षाएँ संचालित करने का निर्णय पर सरकार को पुनर्विचार करना चाहिए। पंजाब, राजस्थान, उड़ीसा सहित अन्य प्रदेशों में विगत दिनों से स्कूल में शारीरिक कक्षाएँ शुरू होने से तकरीबन सैकड़ों बच्चे कोरोना संक्रमित हुए हैं। आनंद विहार ट्रेन 30 दिसंबर तक रद्द रहेगी। हटिया आनंद विहार टर्मिनल त्रिसाप्ताहिक ट्रेन 30 नवंबर से 30 दिसंबर तक रद्द रहेगी। यह जाड़े के मौसम में संभावित कोहरे के कारण रद्द की गई है। वहीं आनंद विहार टर्मिनल हटिया ट्रेन भी 1 दिसंबर से 31 दिसंबर तक रद्द रहेगी। झारखंड में जल्द शुरू होगा घुमंतू बच्चों का सर्वेक्षण। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राज्य में जल्द ही स्ट्रीट व घुमंतू बच्चों का सर्वेक्षण किया जाएगा। साथ ही 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक विश्व महिला हिंसा उन्मूलन पखवाड़ा मनाया जाएगा। ये बातें महिला बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा विभाग की मंत्री जोबा मांझी ने कही। बता दें, बुधवार को बाल कल्याण संघ के सचिव संजय मिश्रा ने मंत्री से शिष्टाचार मुलाकात की। इस दौरान झारखंड के बच्चों के अधिकार और संरक्षण में किए जा रहे कार्य पर चर्चा की गई। साथ ही सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मंत्री के साथ चर्चा हुई। मंत्री ने कहा कि घुमंतू बच्चों का सर्वेक्षण और महिला हिंसा को समाप्त करने के लिए राज्य एक्शन प्लान बनाना चाहता है। पेट्रोल डीजल को लेकर आज हस्ताक्षर अभियान। झारखंड में पेट्रोल डीजल पर वैट की दर घटाने को लेकर प्रदेश भर में भाजपा गुरुवार को हस्ताक्षर अभियान चलाएगी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि केंद्र सरकार ने पेट्रोल एवं डीजल पर उत्पाद शुल्क घटाते हुए दामों में पाँच रुपये एवं दस रुपये की कमी की है। केंद्र सरकार की तर्ज पर एनडीए शासित सभी राज्यों एवं गैर भाजपा शासित अनेक राज्यों में वैट घटाकर जनता को राहत दी है, परंतु झारखंड सरकार ने अब तक कोई कमी नहीं की है। जनता को राहत दिलाने के लिए भाजपा कार्य समिति ने राज्य सरकार के खिलाफ आंदोलन का निर्णय लिया है।
झारखंड में कोरोना के 12 नए मरीज मिले हैं, जबकि 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ सत्ताईस है। भारत में नौ हज़ार दो सौ तिरासी नए केस मिले हैं, जबकि दस हज़ार नौ सौ उनचास मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख दस हज़ार पाँच सौ बाईस है। भारत चीन सीमा पर सड़क बनाने वाले मजदूरों की सुरक्षा के लिए आगे आई सरकार। देश भर में काम कर रहे झारखंडवासी मजदूरों के गायब हो जाने की खबर अक्सर आती रहती है। झारखंड सरकार अपने राज्य के मजदूरों की सुरक्षा और सुविधा के लिए पहल किया है। खासकर दूसरे राज्यों में और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर काम कर रहे झारखंड वासियों के लिए विशेष ख्याल रखा जाएगा। बता दें, भारत चीन की सीमा पर झारखंड के विभिन्न जिलों के श्रमिकों को सड़क निर्माण में लगाने से पहले उनका झारखंड के साथ लद्दाख में पंजीकरण जरूरी होगा। इस मसले को पिछले दिनों झारखंड सरकार की ओर से लद्दाख प्रशासन और बॉर्डर रोड संगठन के बीच लद्दाख में हुई बैठक में प्रमुखता से उठाया गया है। बीएड कर चुके अभ्यर्थियों के लिए भर्ती। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड ने विभिन्न विषयों के शिक्षक पदों पर भर्ती निकाली है। इन पदों पर अभ्यर्थियों का चयन केवल इंटरव्यू के जरिए किया जाएगा। अभ्यर्थी इस भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए जारी आधिकारिक नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। यह भर्ती बोकारो स्टील प्लांट झारखंड के लिए निकाली गई है, जिसमें कुल अड़तीस रिक्त पदों पर भर्ती की जाएगी। झारखंड के बुजुर्ग, दिव्यांग, विधवा, बेसहारा को हर महीने एक हजार रुपये। झारखंड की hemant Soren सरकार वरिष्ठ नागरिकों, दिव्यांगों, विधवाओं और बेसहारा लोगों का सहारा बनेगी। प्रदेश सरकार इन लोगों के लिए नई पेंशन योजना ला रही है। इस वर्गों के लोगों को हर महीने एक हजार रुपये बतौर पेंशन दिए जाएंगे ताकि वे आर्थिक रूप से सशक्त होकर एक बेहतर जीवन जी सके। हालांकि अभी इसका आकलन नहीं किया गया है कि पेंशन योजना से सरकारी खजाने पर कितना भार बढ़ेगा, लेकिन सरकार की इस योजना से वंचित वर्ग को राहत मिलने की उम्मीद है। नक्सली बंदी का असर, गुमला में 60 लाख का नुकसान। झारखंड के गुमला जिले में नक्सली बंदी का व्यापक असर बसों के परिचालन पर पड़ रहा है। बता दें, दो दिनों से कई रूटों में बस नहीं जा रही है। इससे बस मालिकों को करीब 60 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। वहीं बसें नहीं चलने से बस पड़ाव की सभी दुकानें दो दिनों से बंद हैं, जिससे करीब 150 दुकानदारों के समक्ष आर्थिक संकट उत्पन्न होने लगा है। बता दें, कई दुकानदारों ने कहा कि बस नहीं चलने से सबसे ज़्यादा परेशान बस पड़ाव के दुकानदारों को होती है। दो दिनों से व्यवसाय ठप है। हम लोग रोज कमाने व खाने वाले हैं। अभी तीसरी दिन की बंदी बाकी है।
जेई और एमवीआई की नियुक्ति के लिए एक ही परीक्षा। राज्य में अब कनीय अभियंता, एमवीआई, खान निरीक्षक व अन्य पदों के लिए एक ही परीक्षा ली जाएगी। पहले दो परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन किया जाता था। कैबिनेट के फैसले के बाद अब कार्मिक प्रशासनिक सुधार विभाग ने एक ही परीक्षा से नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने परीक्षा की संशोधित नियमावली 2021 में यह प्रावधान किया है। इस तरह अब इन पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हुआ है। संतोष ट्रॉफी व वीमेंस चैंपियनशिप में खेलेंगी झारखंड टीम। राज्य सरकार के हस्तक्षेप के बाद संतोष ट्रॉफी और वीमेंस चैंपियनशिप में खेलेंगी झारखंड की टीम। बता दें, इससे पूर्व दो गुटों में विवाद के कारण ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने इन फुटबॉल प्रतियोगिता में झारखंड टीम के खेलने पर रोक लगा दी थी। मामला उजागर होते ही राज्य सरकार के पदाधिकारियों ने फेडरेशन के अधिकारियों से बात की। इसके बाद फेडरेशन ने फैसला लिया कि झारखंड की पुरुष टीम संतोष ट्रॉफी और महिला टीम वीमेंस चैंपियनशिप में खेलेंगी। इसके लिए 25 नवंबर को खेल गांव में खिलाड़ियों का ओपन ट्रायल किया जाएगा और टीम तैयार कर भेजा जाएगा। राष्ट्रीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप में भाग लेने झारखंड की 20 खिलाड़ी जाएंगी केरल। झारखंड की 20 महिला फुटबॉल खिलाड़ियों का चयन केरल में आयोजित होने वाले नेशनल वीमेंस फुटबॉल चैंपियनशिप के लिए हुआ है। रांची के खेलगांव स्थित बिरसा मुंडा एथलेटिक्स स्टेडियम में स्पोर्ट डायरेक्टर की उपस्थिति में ट्रायल हुआ। चयनित हुई 20 महिला फुटबॉल खिलाड़ियों को खेल विभाग फ्लाइट से केरल भेज रही है। सीएम हेमंत पैतृक गांव रामगढ़ के नेमरा पहुंचे। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren बुधवार को हेलीकॉप्टर से अपने पैतृक गांव नेमरा पहुंचे। श्री सोरेन यहां अपनी चचेरी बहन की शादी की तैयारी का जायजा लेने पहुंचे। वहीं आगामी 27 नवंबर को इनके दादा शहीद सोबरन सोरेन की शहादत दिवस को लेकर भी चर्चा की। बता दें, बुधवार को पैतृक गांव पहुंचने पर जिला प्रशासन द्वारा सीएम श्री सोरेन को बुके देकर स्वागत किया गया। वहीं गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। इसके बाद मुख्यमंत्री अपने पैतृक आवास में बन रहे पंडाल का घूम घूम कर निरीक्षण किया। साथ ही उन्होंने कई दिशा निर्देश भी दिए। 26 नवंबर को रांची में किसान आंदोलन के समर्थन में जनसभा। देशव्यापी किसान आंदोलन के एक वर्ष पूरे होने के अवसर पर किसान आंदोलन के समर्थन में जनसभा का आयोजन किया जाएगा। बता दें, केंद्र तथा राज्य सरकार से विभिन्न सिविल एवं मानव अधिकारों की मांग किया जाएगा। 26 नवंबर शुक्रवार के दिन रांची राजभवन के समक्ष झारखंड जनसंघर्ष मोर्चा के द्वारा शांतिपूर्ण जनसभा का आयोजन किया जाएगा।
आम जनता पर पुलिस का रौब नहीं, छलकेगा प्यार। झारखंड पुलिस इस लक्ष्य के साथ काम कर रही है कि यहाँ आम जनता से लेकर निवेशक तक खुद को सुरक्षित महसूस करे। उद्योगपतियों को यह न लगे कि यहाँ उद्योग लगाने पर उसे खतरा है। कोई संवेदक यहाँ काम लेने से पहले यह नहीं सोचे कि नक्सल प्रभावित इलाके में उसे लेवी देनी पड़ेगी, नहीं तो उसकी गाड़ियाँ फूंक दी जाएगी। और सबसे अहम बात, लोगों के मन में पुलिस का चेहरा जब भी उभरे तो वह फ्रेंडली हो, न कि झंझट में भरा। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची 30, पूर्वी सिंहभूम 27, हजारीबाग 2, बोकारो 7, धनबाद 7, रामगढ़ 7, पश्चिमी सिंहभूम 6, कोडरमा 1, पलामू 1, देवघर 1, गुमला 13, गिरिडीह 0, लातेहार 1, खूंटी 1, सरायकेला खरसावां 1, सिमडेगा 2, गढ़वा 3, लोहरदगा 2, चतरा 4, गोड्डा 1, जामताड़ा 1, साहेबगंज 1, दुमका 5, पाकुड़ में 4 मरीज एक्टिव हैं। धन्यवाद।